हालो टेडेस, वालकम तो लाइज ब्लू, मैं हूं दिवन कोगई और आज हम बात करेंगे क्रूद आल की पूर, क्रूद आल पॉइबट पॉइंट और सब्सक्राइब और रेजिस्टेन और क्रूद आल का मार्केट ट्रेंड क्या है और मार्केटर रेंज, कौणौजा रेंज हमें मार्केट आभी चल रहा है तो यह देख सकते है, देली कुरूद वैल तो आज कुरूद वैल का पीफट पॉइंट 5228 1st रेजिस्टेन 5258 2nd रेजिस्टेन 5304 3rd रेजिस्टेन 5334 1st सपोर्ट 5182 2nd support 5152 3rd support 5106 तो अब देख सकता है यह crude oil daily chart जो मैंने यह resistant line लगाया था अब देख सकता है यह previously मैंने resistant line लगाया तो exactly वहां तक गिया हुआ है यह resistant line तक तो अभी उपर तक अगर हम देखेंगे weekly weekly में उसका तो सब्वोर्टन रेजिस्टेन लाइन एचाही डिस्प्ले होता ही नहीं तो यहां से आप देख सकता है next जो resistant line है crude oil का जो यह next resistant line है यहां पर तो इसको निकाल देता में तो आप देख सकता है 5620 next resistant line यह तो monthly में आ रहा है अभी तो weekly में भी इसका resistant line नहीं आ रहा है तो अगर हम इसको monthly में और Fibonacci से भी देख सकता है इसका resistant line क्या है तो यह तो बहुत ऊपर देखा रहा है जो 161 level उसको तो टो डिया हुआ resistant line तो इसको next according to Fibonacci यह तो देखा रहा है 6 966 जो अब देख सकता है 2013 में जो breakout किया था तो अभी तो इसके लिए थोड़ा time लागेगा तो आभी हम Fibonacci का उपर नहीं जाता है यह monthly का तो हम आभी 4 hour में देख लेते हैं तो 4 hour totally strong trend है तो 4 hour में हमने अगर इसको Fibonacci में देखे Fibonacci जो resistant line होगा तो इसमें हमें next एक resistant line मिला हुआ है 5362 यह 123% extension यह Fibonacci और next आएगा 138% Fibonacci extension of previous wave अर्ले रेदी आप देख सकता हुए यह 61% जो देखाया तो हम reverse करेंगे तो हुए 38% retracement करके फिर वह वाप उच जाने का जो confirmation form pattern है उसको form कर रहा है तो यह हो गया हमारा resistance previously तो already 160 यह 38% retracement हुआ तो हम अगर उसको trend line में देखे तो आप देख सकता है यह है उसका previous trend line right मैंने जो lower दोनों को connect किया तो third lower point हमें मिल गया तो हम देखेंगे तो इहां से तो next अभी market आप देख सकते है यह zone में चल रहा है रेंज में जो market range आफ रेंट और यह range range bounce आप देख सकते है थोड़ा इहां से 151 से लेके 151 से लेके 153 तक एक range में यह range में आपको अभी trade करना चाहिए तो अगर इहां पे long position के लिए buy का रहे तो इहां आप अगर buy ले ले तो आपका ASL यह जो supporting line है उसका निक्छे में आएगा तो range होगा 15100 आजपास और book profit रहेगा 154 एरां 1-3 रहेट 1-100 पॉइंट बिलो और 181-2 पॉइंट रहेगा ratio तो आभी हम देखे 15 मिनित में इसका pattern क्या है आज के लिए तो आप आज देख सकता है यह market to gap up में open हुआ है तो इसको हम confirmation के लिए बात करें तो इसको देख सकता है यह जो previously resistant अपर रिजिस्टेंट लें था range में जो एक मिनित इसको में थोड़ा एक range डाल दूँ तो आप समस में आज से आएगा तो इहां से देख सकता है यहाँ पर 15 मिनित में यह range में था काल जो market था तो काल में ने कुछ आपडेट किया नहीं था यह काल में था नहीं तो इसमें आप देख सकता है यह resistance line का शोरी यह range था यह breakout करके उपर गया हुआ है तो इसमें आपको next resistance आपको मिला हुआ है 5300 fast resistance तो यह होगा fast resistance तो आप 30 40 point का उपर अगर इसको breakout कर दिया तो next resistance रहेगा 5361 around 100 point and the third one 37 point next resistance 30 resistance 155 397 तो इसमें हमें 5 मिनित में देखे तो आप अगर 5 मिनित में देखे तो इसका entry point कहां मिलेगा right तो इसका entry point कहां मिलेगा अगर आपने यहां पर एंटी कर दिया तो market थोड़ा बहुत retracement देशक्ता है क्योंकि market थोड़ा बहुत retracement देता ही है यह 5 मिनित में आप देख सकता है 200 moving average to breakout कर दिया तो चोटा जो according to जो हम find out करता है trend का तो 200 breakout किया जो price action देखे तो price action का जो lower low था यह पहले lower high था lower high को breakout किया तो यहापे lower higher low बना सकता है यहापे यहाथ तो फिरचे market उपर जाने का चांच छे से so I hope you enjoy this video if you like this video please like and subscribe thanks for watching